इस वीडियो में हम लोग साइंस का चैप्टर सिक्स पढ़ने वाले हैं, जिसका टाइटल है Motion एंड टाइम। इस चैप्टर के एंड होते होते आपको ये दोनों टॉपिक बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा और इस चैप्टर से कोई भी क्वेश्चन आपसे पूछा जाए तो उसको भी आप आसानी से सॉल्व कर पाओगे। इस पूरे चैप्टर को हम लोग दो से तीन पार्ट में कंप्लीट कर लेंगे। सभी पार्ट आपको साइंस वाले PLAYLIST में मिल जाएगा। और इसी तरह से अभी तक मैंने जितने सारे वीडियोस बनाए हैं DAV public school के बच्चों के लिए, वो भी आपको subject wise class wise playlist में ही मिल जाएंगे। तो आप वहाँ पे जाके उन वीडियोस को कभी भी देख सकते हो। उनको देखने के बाद अगर आपको वो हेल्पफुल लगे तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इसी तरह इस चैनल पे DAV public school के लिए बहुत सारे वीडियोस डेली आते रहते हैं। चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले हमेशा की तरह हम लोग पहले ब्रेन मैपिंग करेंगे, ताकि इस चैप्टर में कौन-कौन सा टॉपिक है वो हमें पता चले और आगे जब हम इसको पढ़ें तो कोई भी कंफ्यूजन ना हो। तो सबसे पहले इस चैप्टर में हम लोग Motion के बारे में पढ़ेंगे कि Motion क्या होता है। उसके बाद Motion अलोंग स्ट्रेट लाइन, हम लोग स्पेसिफिकली स्ट्रेट लाइन Motion के बारे में पढ़ेंगे। हमने पिछले क्लास में यानी कि क्लास सिक्स में एक चैप्टर पढ़ा था मेजरमेंट एंड Motion, उसमें हमने हर टाइप के Motion के बारे में जाना था और उसमें एक टाइप का Motion स्ट्रेट लाइन Motion भी था, तो इसी को हम लोग इस क्लास में डिटेल में पढ़ना है। उसके बाद हम लोग स्पीड के बारे में जानेंगे कि स्पीड क्या होता है, इसका यूनिट्स क्या होता है। उसके बाद हम लोग Motion का दो टाइप जो कि है uniform and non uniform Motion, इन दोनों को डिटेल में पढ़ेंगे। फिर उसके बाद हमें टाइम के बारे में पढ़ना है और फिर उसके बाद हमें ये सीखना है कि हम लोग स्पीड को कैसे मेजर करते हैं, मेजरिंग स्पीड वाले टॉपिक के अंदर। और फिर फाइनली हमें ग्राफ्स के बारे में पढ़ना है। ग्राफ से हम लोग Motion को कैसे डिफाइन कर सकते हैं, ग्राफ के हेल्प से हम लोग बता सकते हैं कि कोई Motion यूनिफॉर्म है या नॉन यूनिफॉर्म है। तो ये भी हम लोग सीखेंगे, ग्राफ्स को रीड कैसे करते हैं Motion के केस में, वो सब भी हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे इस वाले टॉपिक के अंदर। इस चैप्टर में सबसे पहला जो टॉपिक हमें पढ़ना है वो है Motion। सबसे पहले तो हमें ये समझना पड़ेगा कि Motion एग्जैक्टली होता क्या है। तो Motion के बारे में हम लोग सिंपली बोल सकते हैं कि अगर कोई ऑब्जेक्ट हमारे सामने है और वो ऑब्जेक्ट समय के साथ साथ अपना पोजीशन चेंज कर रहा है तो हम लोग बोलेंगे कि वो ऑब्जेक्ट हमारे लिए Motion में है। सेम ऑब्जेक्ट किसी और चीज़ के लिए रेस्ट में भी हो सकता है। कैसे रेस्ट में हो सकता है वही ऑब्जेक्ट जो हमारे लिए Motion में है, उसके बारे में हम लोग आगे डिटेल में पढ़ेंगे। अब देखो हमारे आसपास बहुत सारी चीज़ें होती है जो कि Motion में होती है, जैसे कि मोटर व्हीकल्स हो गई, बहुत सारी गाड़ियाँ हो गई, एरोप्लेन्स हो गए, एनिमल्स हो गए, बर्ड्स हो गए और हम लोग खुद ह्यूमन बींग्स हो गए जो कि हमेशा Motion में रहते हैं। और उनका जो Motion होता है अलग-अलग टाइप का हो सकता है। टाइप्स ऑफ Motion को हमने क्लास सिक्स में भी पढ़ा था। हमने वहाँ पे पढ़ा था कि Motion रेक्टिलीनियर भी हो सकता है, Motion कर्विलीनियर भी हो सकता है और Motion सर्कुलर भी हो सकता है। तो ऐसे ऐसे हमने बहुत टाइप के Motion Class सिक्स में पढ़ा था। लेकिन क्या Motion सिर्फ हमारे अर्थ के ऑब्जेक्ट में होता है? हमारे अर्थ के बाहर अगर कोई ऑब्जेक्ट है, जैसे कि हेवनली ऑब्जेक्ट जिसको हम लोग बोलते हैं, तो क्या उनमें Motion नहीं होता है? तो उनमें भी Motion होता है। जैसे कि गैलेक्सीज हैं, गैलेक्सी जो हो गया इसका मतलब आकाशगंगा, ये भी हमेशा Motion में रहता है, एक जगह से दूसरे जगह जाते रहता है। उसके बाद जितने स्टार्स हमें दिखते हैं ना, वो भी Motion में ही रहते हैं, कभी एक जगह फिक्स नहीं होता है स्टार।
उसके बाद सन तो हमारा मोशन में है ही, जब गैलेक्सी मूव करेगा तो हमारा सन भी गैलेक्सी के साथ मूव कर रहा है। उसी तरह हमारे प्लैनेट्स तो मूव कर ही रहे हैं, इसको तो आप बचपन से जानते हो। प्लैनेट्स जो है हमारा सन के चारों तरफ घूम रहा है, उसमें रोटेशन भी होता है और रिवॉल्यूशन भी होता है। और उसके साथ साथ मून है, इसमें भी हमारा मोशन होते रहता है, मून हमारे अर्थ के चारों तरफ घूमता है। मोशन का हम लोग और भी बहुत सारे एग्जाम्पल देख सकते हैं, जैसे कि अगर हम लोग बैठे भी होते हैं तो भी हमारे ब्लड का सर्कुलेशन होता है। हमारा जो ब्लड है हमारे वेन्स और आर्टरीज के थ्रू हमेशा फ्लो करते रहता है, तो ये भी एक मोशन का एग्जाम्पल हो गया। उसके बाद जब हम लोग सांस लेते हैं तो एयर जो है हमारे लंग्स में जाता है और फिर हमारे लंग्स से बाहर निकल जाता है, तो वहाँ पे भी एयर का मूवमेंट हो रहा है, तो ये भी मोशन का ही एक एग्जांपल हो गया। इसीलिए हम लोग बोल सकते हैं कि मोशन जो है ये हमारे लाइफ का एक इंटीग्रल पार्ट है। इसका मतलब ये हुआ कि हमारा लाइफ जो है मोशन के बिना एग्जिस्ट ही नहीं कर सकता है। आप थोड़ा सा एज्यूम करके देखो कि हमारे आसपास का सभी मोशन अगर बंद हो जाए तो क्या हम लोग का कोई मतलब होगा, हमारे लाइफ का कोई मतलब होगा? बिल्कुल नहीं। सब कुछ अगर रुक ही जाएगा तो वहाँ पे लाइफ का एग्जिस्टेंस ही खत्म हो जाएगा। अब बात आती है कि हम लोग मोशन को डिफाइन कैसे करेंगे, कैसे हम लोग बोलेंगे कि कोई ऑब्जेक्ट मोशन में है या कोई ऑब्जेक्ट रेस्ट में है। तो यहाँ पे सबसे पहले तो मोशन का डेफिनेशन दिया गया है, पहले इसको रीड कर लेते हैं। लिखा है an object is said to be in motion if its position with respect to its immediate surrounding changes with time. एक ऑब्जेक्ट मोशन में तभी कहलाएगा जब उसका पोजीशन उसके सराउंडिंग के पोजीशन के हिसाब से चेंज हो रहा है, तभी हम उसको मोशन में बोलेंगे। जैसे कि ये जो पेन है, अगर ये अपना पोजीशन पॉइंट ए से पॉइंट बी तक ले जाता है तो इसके सराउंडिंग के हिसाब से ये पेन अपना पोजीशन बदल लिया, तो हम लोग इस पेन को मोशन में बोलेंगे। लेकिन रेस्ट क्या होता है, रेस्ट के बारे में यहाँ पे लिखा है when the position of an object with respect to its immediate surrounding does not change with time, it is said to be in rest with respect to its surrounding. अगर एक ऑब्जेक्ट है जो कि अपने सराउंडिंग के हिसाब से अपना पोजीशन चेंज नहीं कर रहा है तो हम लोग उसको रेस्ट में बोलेंगे। इन दोनों डेफिनेशन को अच्छे से याद कर लेना, क्योंकि एग्जाम में पूछा जाता है कि when a body is said to be in motion and when a body is said to be in rest, तो आपको यही दोनों आंसर लिखना पड़ेगा। मोशन टॉपिक के अंदर एक सब टॉपिक भी है जिसका टाइटल है ऑल मोशन इज रिलेटिव। कहने का मतलब हुआ कि जितना भी टाइप का मोशन हम जानते हैं सभी रिलेटिव है। अगर एक ऑब्जेक्ट के बारे में हमें बताना है कि ये ऑब्जेक्ट रेस्ट में है या मोशन में है, तो ये कम्प्लीटली उसको देखने वाले पे डिपेंड करता है। एक ऑब्जेक्ट किसी एक आदमी के लिए रेस्ट में भी हो सकता है और वही ऑब्जेक्ट किसी दूसरे आदमी के लिए मोशन में भी हो सकता है। अब आप पूछोगे कि एक ही ऑब्जेक्ट रेस्ट में भी और मोशन में भी एक ही समय कैसे हो सकता है, तो उसको समझने का एक सबसे अच्छा एग्जाम्पल है हमारा सोलर सिस्टम। हम लोग अपने सोलर सिस्टम से इसको अच्छे से समझ सकते हैं। हम लोग बचपन से ये जानते हैं कि जितना भी प्लैनेट्स हमारे सन के राउंड है, सभी प्लैनेट्स कंटिन्यूसली सन के चारों तरफ चक्कर काट रहे हैं और हमारा प्लेनेट अर्थ भी उन्हीं में से एक है। लेकिन अर्थ का जो मोशन है, अर्थ का जो मूवमेंट है, वो हमें नहीं दिखता है। अगर कोई इंसान अर्थ पे खड़ा होकर अर्थ का मूवमेंट देखना चाहे तो उसको नहीं दिखेगा, उसको लगेगा कि अर्थ रेस्ट में है, उसमें किसी भी टाइप का मूवमेंट नहीं हो रहा है। लेकिन एक्चुअल में तो ऐसा नहीं है।
अर्थ अपने एक्सिस पे भी रोटेट कर रहा है और साथ ही साथ अर्थ सन के चारों तरफ भी घूम रहा है। इस मोशन को देखने के लिए हमें किसी दूसरे प्लेनेट से देखना पड़ेगा। मान लेते हैं कि हम लोग जुपिटर पे चले जाते हैं और जब जुपिटर से हम लोग अर्थ को देखेंगे तो हमें दोनों टाइप का मोशन करता हुआ अर्थ दिखेगा। अर्थ अपने एक्सिस पे भी घूमता हुआ दिखेगा और अर्थ सन के चारों तरफ घूमता हुआ भी दिखेगा। यहाँ पे जो इंसान खड़ा था उसको मोशन इसीलिए पता नहीं चल रहा था क्योंकि वो खुद अर्थ के साथ घूम रहा है, तो उसको मोशन नहीं पता चलेगा, उसको लगेगा कि अर्थ रेस्ट में है। तो इससे ये प्रूव हो जाता है कि सेम ऑब्जेक्ट किसी एक इंसान के लिए रेस्ट में भी हो सकता है और किसी दूसरे इंसान के लिए मोशन में भी हो सकता है। कंप्लीटली ये डिपेंड करता है ऑब्जर्वर के पोजीशन पे, यानी कि देखने वाला उसको कहाँ से देख रहा है उस ऑब्जेक्ट को। इसी तरह अगर हम लोग जुपिटर पे खड़े होकर जुपिटर को ही देखेंगे तो हमें जुपिटर रेस्ट में लगेगा, लगेगा कि इसमें किसी भी टाइप का मोशन नहीं हो रहा है। लेकिन अगर हम लोग बाकी के किसी भी प्लेनेट से जुपिटर को देखेंगे तो जुपिटर मोशन में दिखेगा, वो अपने एक्सिस पे भी घूमता हुआ दिखेगा, साथ ही साथ वो सन के चारों तरफ चक्कर लगाता हुआ भी दिखेगा। मोशन जो है वो हमेशा रिलेटिव होता है। उसका एक और एग्जाम्पल बुक में दिया गया है। मान लेते हैं कि दो लोग हैं, एक का नाम ए मान लेते हैं और एक दूसरे इंसान का नाम बी मान लेते हैं, और दोनों एक ही बस में ट्रेवल कर रहे हैं और बस के साथ दोनों आगे की तरफ मूव हो रहे हैं। लेकिन ए के लिए बी कहीं मूव होके नहीं जा रहा है और बी के लिए ए कहीं मूव होके नहीं जा रहा है, दोनों अपने अपने जगह पे बने हुए हैं। तो इसलिए हम लोग बोलेंगे ए के लिए बी रेस्ट में है और बी के लिए ए रेस्ट में है, दोनों एक दूसरे के लिए रेस्ट में कहलाएंगे, मोशन में नहीं कहलाएंगे। लेकिन अगर कोई दूसरा इंसान है जो कि बस के बाहर खड़ा हुआ है, अगर ये इंसान उन दोनों को देखता है तो इसके लिए दोनों मोशन में होंगे, क्योंकि इसके हिसाब से दोनों अपना पोजीशन चेंज कर रहा है। अगर शुरू में बस का पोजीशन यहाँ पे है तो इसके लिए ए और बी का पोजीशन इस पॉइंट पे हो जाएगा, लेकिन बस जब थोड़ा सा आगे चले जाएगी तो ए और बी का पोजीशन भी इसके लिए चेंज हो जाएगा। इसका पोजीशन यहाँ पे हो जाएगा ए का और इसके लिए बी का पोजीशन यहाँ पे हो जाएगा। तो ए और बी दोनों जो पर्सन है पर्सन सी के लिए मोशन में हो गए। तो इससे भी प्रूव हो गया कि किसी ऑब्जेक्ट का मोशन सिर्फ देखने वाले पे यानी कि ऑब्जर्वर पे डिपेंड करता है और मोशन हमेशा रिलेटिव होता है। एक ही ऑब्जेक्ट रेस्ट में भी हो सकता है और एक ही ऑब्जेक्ट किसी दूसरे इंसान के लिए मोशन में भी हो सकता है। नेक्स्ट पैराग्राफ में एक और एग्जाम्पल दिया गया है, इसको आप लोग भी फील किए होगे। जब आप लोग ट्रेन में बैठे होते हो और मान लो कि आपका ट्रेन रुका हुआ है और बगल का कोई ट्रेन अगर चलना स्टार्ट करता है तो आपको कन्फ्यूजन हो जाता है कि वो ट्रेन चला या मेरा ट्रेन चला। ऐसा इसीलिए होता है कि मोशन जो है वो रिलेटिव है। अगर दो ऑब्जेक्ट में कोई एक ऑब्जेक्ट भी मूव करना स्टार्ट हो गया तो वहाँ पे रिलेटिव मोशन तो होने लगा, तो हमें वहाँ पे आइडेंटिफाई करना पड़ता है, हमें अच्छे से फील करना पड़ता है कि दोनों में से एग्जैक्टली चला कौन है। मूवमेंट तो हो रहा है, रिलेटिव मोशन तो हो रहा है, लेकिन हमें पता करना पड़ता है। तो इसीलिए हम लोग बोल सकते हैं कि अगर कोई ऑब्जेक्ट रेस्ट में है या मोशन में है, ये अगर हमें पता करना है तो ये कम्प्लीटली ऑब्जर्वर पे डिपेंड करता है कि इसको देखने वाला कौन है और कहाँ पे बैठा हुआ है। आगे डू you know में बताया गया है कि मोशन एक ऐसा चीज़ है जिसको कभी-कभी हम लोग डायरेक्टली ऑब्जर्व नहीं कर पाते हैं। जैसे कि हमारे सामने से अगर कोई कार जा रही है तो हम लोग बोल सकते हैं उसको देख के कि ये कार मोशन में है।
लेकिन हमारा जो धरती है वो धरती मूव कर रही है और इसका Motion हम लोग ऐसे डायरेक्टली नहीं देख के बता सकते हैं, इसका Motion हम लोग इनडायरेक्टली पता कर सकते हैं, क्योंकि जब धरती घूमती है तो सन का पोजीशन चेंज होता हुआ हमें दिखता है, स्टार्स का पोजीशन चेंज होता हुआ हम लोग को दिखता है और एक पीरियोडिक टाइम के बाद दिन और रात होते रहता है। तो इन सब चीज़ों से हमें पता चलता है कि सन हमारा जो अर्थ है ये मूव कर रहा है हमारे सन के राउंड। और एक और एग्जाम्पल यहाँ पे दिया गया है कि एयर का जो मूवमेंट है उसको हम लोग डायरेक्टली नहीं देख सकते हैं, हम लोग को नहीं दिखता है कि एयर यहाँ से वहाँ जा रहा है, उसका मूवमेंट हम लोग इनडायरेक्टली पता कर सकते हैं। अगर कहीं पे पत्ता का Motion हो रहा है, पत्ता मूव कर रहा है, तो हमें पता चल जाता है कि एयर का मूवमेंट हो रहा है। यहाँ पे चार पिक्चर दिया गया है और चारों में अलग अलग टाइप का Motion हो रहा है। Motion का जो पाथ है वो कैसा कैसा हो सकता है हमने पढ़ा था क्लास सिक्स में। Motion जो है स्ट्रेट लाइन के लॉन्ग भी हो सकता है, Motion सर्कुलर भी हो सकता है और Motion कर्व पाथ के लॉन्ग भी हो सकता है। स्ट्रेट लाइन के लॉन्ग कैसा Motion होगा, कुछ इस तरीके से। Motion सर्कुलर कैसे होगा, कुछ इस तरीके से। Motion अगर किसी ऑब्जेक्ट में हो रहा है, बार बार वो घूम रहा है, तो उसको हम लोग सर्कुलर Motion बोलेंगे। और Motion कर्व पाथ के लॉन्ग कैसे होगा, कुछ इस तरीके से अगर Motion हो रहा है तो उसको हम लोग बोलेंगे Motion along curve path. Motion का पाथ कुछ भी हो, उसके साथ साथ वो रोटेट भी कर सकता है, यानी कि अपने एक्सिस पे घूम भी सकता है। उसके बाद ऑसिलेट भी कर सकता है। ऑसिलेट करने का मतलब ये जो झूला का Motion है ना, उसको हम लोग ऑसिलेटरी Motion बोलते हैं। उसमें Motion कुछ इस तरीके से होता है, जैसे एक पेंडुलम बार बार ऐसे ऐसे मूवमेंट करता है, इसी को हम लोग बोलते हैं ऑसिलेटरी Motion. तो कोई ऑब्जेक्ट ऑसिलेट भी कर सकता है और साथ ही साथ वाइब्रेट भी कर सकता है। आपका फ़ोन जैसे वाइब्रेट करता है, वाइब्रेशन में कैसे Motion होता है, ऐसे ऐसे Motion होता है, तो इस Motion को हम लोग वाइब्रेशन बोलते हैं। ये जो झूला है वो कर्व पाथ को फॉलो करता है और साथ ही साथ ऑसिलेटरी Motion भी कर रहा है। उसके बाद अगर एरोप्लेन को हम देखें तो ये जो एरोप्लेन है वो लगभग स्ट्रेट लाइन पाथ को फॉलो करता है और साथ ही साथ इसमें वाइब्रेशन भी होते रहता है। अगर हम लोग इस लट्टू को देखें तो ये अपने एक्सिस पे रोटेट भी करेगा और साथ ही साथ एक कर्व पाथ को फॉलो करके मूव भी करेगा। उसके बाद इस रोलर कोस्टर में क्या हो रहा है, ये कर्व पाथ को फॉलो कर रहा है और साथ ही साथ इसमें वाइब्रेशन भी हो रहा है। अभी जैसे हमने पिक्चर के थ्रू अलग-अलग टाइप के Motion के बारे में जाना, वैसे ही यहाँ पे डिफरेंट काइंड्स ऑफ Motion का नाम दे दिया गया है और उसका कुछ एग्जाम्पल हमें यहाँ पे लिखना है। तो इसके बारे में डिटेल में हमने क्लास सिक्स में पढ़ा था, हर टाइप के Motion को हमने डिटेल में वहाँ पे पढ़ा था। सबका एग्जाम्पल आपको लिखना है, हम एक एक एग्जाम्पल बता देते हैं, उसी तरह का आप दूसरा एग्जाम्पल भी लिख सकते हो। यहाँ पे सबसे पहला Motion है लीनियर Motion, मतलब ऐसा Motion जिसमें ऑब्जेक्ट एक स्ट्रेट लाइन पाथ को फॉलो करता है। तो ऐसा Motion का एग्जाम्पल क्या हो सकता है, अगर कोई कार पूरे स्ट्रेट लाइन पाथ को फॉलो करते हुए पूरे सीधी सड़क पे चलती है तो उसको हम लोग इसका एग्जाम्पल बोल सकते हैं। उसके अलावा एक और एग्जाम्पल हो सकता है कि जब हम लोग एक गन से बुलेट फायर करते हैं तो बुलेट का जो पाथ होता है वो भी लीनियर होता है। बुलेट का Motion को हम लोग इसीलिए लीनियर Motion बोलेंगे।
उसके बाद सर्कुलर मोशन का क्या एग्जाम्पल हो सकता है? सर्कुलर मोशन का मतलब हुआ कि अगर सर्कल जैसा पाथ को कोई फॉलो करे तो उसको हम लोग सर्कुलर मोशन बोलेंगे। तो इसका एग्जाम्पल हो सकता है घड़ी का सुई। उसके बाद तीसरा है पीरियोडिक मोशन। तो पीरियोडिक मोशन का सबसे अच्छा एग्जाम्पल है घड़ी में जो पेंडुलम होता है, वो सेम टाइम इंटरवल के बाद बार बार अपने जगह पे आता है और जाता है और अपने जगह को बार बार वो गेन कर लेता है। उसके बाद चौथा है ऑसिलेटरी मोशन। ऑसिलेटरी मोशन का एग्जाम्पल हो गया झूला। अगर झूला को हम लोग एक बार ऐसे करके आगे ढकेल दें तो ये आगे जाएगा, फिर अपने जगह पे वापस आएगा, फिर आगे जाएगा, फिर अपने जगह पे वापस आएगा और कुछ समय के बाद वो धीरे धीरे रुक जाएगा। तो ऐसे मोशन को हम लोग बोलते हैं ऑसिलेटरी मोशन, लेकिन पीरियोडिक मोशन में ऐसा नहीं होता है। उसके बाद फिफ्थ नंबर में है रोटेशनल मोशन। अगर कोई ऑब्जेक्ट रोटेट कर रहा है तो उसको हम लोग बोलेंगे रोटेशनल मोशन, जैसे कि हमारा अर्थ इसका एग्जाम्पल हो गया। उसके बाद लट्टू जो हम लोग घुमाते हैं वो भी इसका एग्जाम्पल हो गया। तो, तो इन सब एग्जाम्पल्स को आप यहाँ पे मेंशन कर देना। अब जो नेक्स्ट टॉपिक हमें पढ़ना है वो है मोशन अलोंग स्ट्रेट लाइन। इसका मतलब तो नाम से ही पता चल जाता है कि अगर कोई ऑब्जेक्ट है और वो मूव कर रहा है अपने जगह से और वो स्ट्रेट लाइन पाथ को अगर फॉलो कर रहा है तो उसको हम लोग बोलेंगे मोशन अलोंग स्ट्रेट लाइन। बहुत सिंपल है। इसका बहुत सारा एग्जाम्पल यहाँ पे दिया गया है, जैसे कि अगर एक ट्रेन एक स्ट्रेट ट्रैक पे चल रही है, पूरे सीधे रेलवे लाइन पे चल रही है, तो उसको हम लोग बोलेंगे मोशन अलोंग स्ट्रेट लाइन। और एक एग्जाम्पल दिया गया है apple falling from a tree. जब ट्री से एप्पल गिरता है तो वो भी स्ट्रेट लाइन पाथ को ही फॉलो करता है। ऐसा तो नहीं है कि एप्पल ऐसे ऐसे करके नीचे गिरता है, इसीलिए हम लोग बोलेंगे कि एप्पल का गिरना भी एक स्ट्रेट लाइन मोशन का एग्जाम्पल है। उसी तरह जब बारिश होती है और आसमान से बर्फ गिरता है तो उसको भी हम लोग स्ट्रेट लाइन मोशन का ही एग्जाम्पल बोलेंगे। उसके अलावा जब पैरेड होता है और उसमें जो सोल्जर्स चलते हैं उनका भी मोशन स्ट्रेट लाइन पाथ के अलॉन्ग ही होता है, तो वो भी इसका एक एग्जाम्पल हो सकता है। इसी तरह अगर कोई भी ऑब्जेक्ट स्ट्रेट लाइन पाथ को फॉलो करता है ना तो उसको हम लोग रेक्टिलीनियर मोशन या लीनियर मोशन बोलते हैं। उसी के बारे में यहाँ पे लिखा है, we realise that in all cases the object concern are moving along nearly straight path. जितना भी एग्जाम्पल हम लोग यहाँ पे देखें सभी में जो ऑब्जेक्ट है वो लगभग स्ट्रेट लाइन पाथ को फॉलो कर रहा है। We can call such motions as rectilinear और सिंपली लीनियर मोशन। और ऐसे मोशन को हम लोग रेक्टिलीनियर या सिंपली लीनियर मोशन भी बोल सकते हैं। कोई भी ऑब्जेक्ट अगर स्ट्रेट लाइन पाथ को फॉलो करते हुए अपना पोजीशन चेंज कर रहा होता है तो उसके मोशन को हम लोग कैसे डिस्क्राइब कर सकते हैं उसी के बारे में यहाँ पे एक एग्जाम्पल के थ्रू समझाया गया है। तो इसको आप पूरा रीड कर लेना, हम यहाँ पे जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है उसको समझा देते हैं, इसका जो मेन समरी है उसको हम समझा देते हैं। तो यहाँ पे देखो स्टार्टिंग में हुआ क्या है, मान लेते हैं एक कार है जो कि स्टार्टिंग में पॉइंट ओ पे खड़ी है और इसीलिए यहाँ पे time equal to zero minute लिखा गया है। अब time equal to ten minute पे यानी कि पूरे दस मिनट के बाद कार पॉइंट ए पे पहुँच जाती है। तो हम लोग यहाँ पे लिख देते हैं टेन मिनट और इस बीच में वो कितना डिस्टेंस ट्रेवल की, सिक्सटी मीटर्स, ठीक है। उसके बाद कार फिर से पॉइंट ए से पॉइंट बी तक चले जाती है और इस बीच में वो कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया, सिक्सटी से एट्टी हो गया, मतलब बीस मीटर और ट्रेवल कर लिया।
और इसमें भी उसको कितना समय लगा, 10 मिनट ही समय लगा। तो इसको देख के हम लोग क्या कंक्लूजन निकाल सकते हैं, इसको देख के हम लोग बोल सकते हैं कि जब कार ओ से ए की तरफ बढ़ रही थी तो कार मात्र 10 मिनट में 60 मीटर का डिस्टेंस कवर कर ली। इसका मतलब कार बहुत ही फास्ट मूव हो रही थी। लेकिन आगे में क्या होता है, जब पॉइंट ए से पॉइंट बी की तरफ कार बढ़ रही होती है तो कार 10 मिनट में मात्र 20 मीटर का ही डिस्टेंस कवर कर पाती है। मतलब कार बहुत ही स्लो मूव हो रही है पॉइंट ए से पॉइंट बी के बीच में। तो अगर किसी ऑब्जेक्ट का टाइम के साथ पोजीशन क्या है अगर हमें ये पता चल जाता है तो हम लोग बता सकते हैं कि कोई ऑब्जेक्ट कितना फास्ट मूव कर रही है या कितना स्लो मूव कर रही है। अब जो अगला टॉपिक हमें पढ़ना है वो है स्पीड। स्पीड ही वो चीज़ है जिसको देख के हम लोग बता सकते हैं कि एक ऑब्जेक्ट फास्ट मूव कर रहा है या स्लो मूव कर रहा है। अगर उस ऑब्जेक्ट का हमें स्पीड पता हो तो हम लोग इसको आसानी से बता सकते हैं। स्पीड का जनरल यूनिट जो हम लोग अपने डेली लाइफ में यूज़ करते हैं वो है किलोमीटर पर आवर। आप अपने बाइक में या कार में देखना जो स्पीडोमीटर लगा होता है जिससे हमें पता चलता है कि गाड़ी कितना स्पीड से चल रहा है, उसमें आपको यूनिट लिखा होगा किलोमीटर पर आवर। अगर आप बाइक को या कार को 100 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चलाओगे तो वो इसका मतलब ये हुआ कि वो गाड़ी एक घंटे में 100 किलोमीटर डिस्टेंस को कवर कर लेगी। स्पीड का और भी यूनिट हो सकता है, जैसे किलोमीटर के जगह हम लोग मीटर लिख सकते हैं और आवर के जगह हम लोग सेकेंड लिख सकते हैं, तो एक और नया यूनिट हो गया मीटर पर सेकेंड। उसी तरह अगर हम लोग मीटर के जगह सेंटीमीटर लिख दें और टाइम सेकेंड के जगह सेकेंड ही लिखे तो सेंटीमीटर पर सेकेंड एक और यूनिट हो गया। उसी तरह अगर हम लोग सेंटीमीटर को रहने दें, सेंटीमीटर पर मिनट एक और स्पीड का यूनिट हो गया। तो इसी तरह से अलग-अलग यूनिट हो सकता है। अलग-अलग क्वेश्चन में जब भी आप सॉल्व करोगे तो आप देखोगे अलग-अलग यूनिट गिवन है। तो यूनिट में ऊपर तो लेंथ का ही यूनिट रहेगा, या तो किलोमीटर या मीटर या सेंटीमीटर या सेंटीमीटर कुछ भी रहेगा, और नीचे टाइम का ही यूनिट रहेगा, आवर रहेगा या सेकंड रहेगा या मिनट रहेगा। यहाँ पे स्पीड का डेफिनेशन दिया है, इसको आप याद कर लेना ताकि एग्जाम में पूछा जाए तो आप लिख पाओ। यहाँ पे लिखा है speed is a measure of how fast an object is moving, मतलब स्पीड इस चीज़ का मेजरमेंट है कि कोई ऑब्जेक्ट इतना तेज चल रही है। We therefore regard speed as indicator of rate और रैपिडिटी ऑफ गिवन Motion. किसी भी ऑब्जेक्ट में अगर Motion हो रहा होता है तो वो अपना पोजीशन को किस रेट से चेंज कर रहा है वो हमें पता चलता है स्पीड से। ये इसी चीज़ का इंडिकेटर है। हम लोग अपने डेली लाइफ में दो टाइप का सिचुएशन फेस करते हैं जिससे कि हमें पता चलता है कि एक ऑब्जेक्ट फास्ट मूव कर रहा है या स्लो मूव कर रहा है। जिसमें कि पहला पॉइंट दिया गया है different object may take different times to cover the same distance. मतलब दो ऑब्जेक्ट है, मान लेते हैं एक ए है और एक बी है, और दोनों को अलग-अलग समय लगता है एक ही डिस्टेंस को कवर करने में। जैसे कि मान लेते हैं इसको यहाँ से यहाँ जाने में 10 मिनट लगता है और इसको यहाँ से यहाँ जाने में 20 मिनट लगता है। तो इसमें से हम लोग फास्ट किसको बोलेंगे? ऑब्वियस सी बात है हम लोग ए को फास्ट बोलेंगे, क्योंकि ए उसी डिस्टेंस को मात्र 10 मिनट में कवर कर लेता है, लेकिन बी उस डिस्टेंस को 20 मिनट लगाता है कवर करने में। इसके अलावा हम जो दूसरा सिचुएशन फेस करते हैं वो है डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स में cover different distances in the same time. अगर कोई दो ऑब्जेक्ट है, मान लेते हैं ए है और बी है, और दोनों को हम लोग सेम टाइम दिए, मान लेते हैं 5 मिनट, पाँच मिनट में ए जो है वो दस मीटर आगे चला गया, मान लेते हैं दस मीटर आगे, और उसी पाँच मिनट में बी जो है वो पंद्रह मीटर आगे चले गया, ये फिफ्टीन मीटर आगे चले गया। तो इस केस में हम लोग किसको फास्ट बोलेंगे, ए को फास्ट बोलेंगे या बी को फास्ट बोलेंगे? तो ऑब्वियस सी बात है कि हम लोग बी को फास्ट बोलेंगे। रीज़न क्या है? क्योंकि वो कम ही समय में, उतने ही समय में ज़्यादा डिस्टेंस कवर कर लिया। ये पाँच मिनट में मात्र दस मीटर आगे जा पाया, इसीलिए इसको हम लोग स्लो बोलेंगे, और ये पाँच उसी पाँच मिनट में पंद्रह मीटर आगे चले गया, इसीलिए हम लोग इसको फास्ट बोलेंगे। नेक्स्ट पैराग्राफ में एक एग्जाम्पल दिया गया है जिसमें कि दो ऑब्जेक्ट है, एक है कार ए और एक कार बी। दोनों का स्पीड हमें दे दिया गया और उसके स्पीड को देख के हमें बताना है कि कौन सा ऑब्जेक्ट ज़्यादा तेज मूव कर रहा है। तो यहाँ पे कार ए का स्पीड दिया है थर्टी किलोमीटर पर आवर और कार बी का स्पीड दिया है फिफ्टी किलोमीटर पर आवर। और अभी हम बताए थे कि थर्टी किलोमीटर पर आवर ऐसे अगर स्पीड लिखा हो तो इसका क्या मतलब होता है? इसका मतलब ये हुआ कि ये जो ऑब्जेक्ट है, ये जो कार है, वो वन आवर में थर्टी किलोमीटर का डिस्टेंस कवर करेगी। और फिफ्टी किलोमीटर पर आवर का मतलब क्या हुआ कि वन आवर में ही ये फिफ्टी किलोमीटर का डिस्टेंस कवर करेगी। तो इन दोनों को हम लोग देख के बोल सकते हैं कि कार बी जो है वो ज़्यादा तेज मूव हो रहा है। और ये उसी सिचुएशन का एग्जाम्पल हो गया जो कि हमने पॉइंट बी में पढ़ा था, पॉइंट सेकेंड में पढ़ा था। यहाँ पे लिखा था ना, डिफरेंट ऑब्जेक्ट में कवर डिफरेंट डिस्टेंसेस, अलग अलग ऑब्जेक्ट अलग अलग डिस्टेंस कवर करे अगर इन द सेम टाइम, मतलब एक ही समय में अगर अलग अलग डिस्टेंस कवर करता है तो जो ज़्यादा डिस्टेंस कवर कर रहा है ना वो ज़्यादा तेज होगा। इसीलिए हम लोग कार बी को फास्टर बोलेंगे और कार ए को स्लोअर बोलेंगे। अभी हमने स्पीड के बारे में जितना कुछ पढ़ा उस हिसाब से हम लोग स्पीड को बोल सकते हैं डिस्टेंस पर यूनिट टाइम, मतलब एक ऑब्जेक्ट कितना डिस्टेंस ट्रेवल करता है यूनिट टाइम में, उसी को हम लोग उस ऑब्जेक्ट का स्पीड बोलेंगे। अब इसका फॉर्मूला निकल कर आएगा, इससे क्या, speed equal to distance by time. और इस फॉर्मूला को यूज़ करके हम लोग बहुत सारा क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। और ये जो क्वेश्चन होगा मैथ्स के तरह होगा, अब साइंस में भी आपको कुछ मैथ्स जैसा क्वेश्चन सॉल्व करना पड़ सकता है। इस वाले फॉर्मूला को याद रखने का एक ट्रिक है जिसके बारे में हम आपको शुरू में भी बताए थे। हम बताए थे कि बाइक्स में या कार्स में जो स्पीडोमीटर लगा होता है उससे हमें स्पीड दिखता है, और स्पीड हमें दिखता है in terms of kilometre per hour, यही स्पीड का यूनिट होता है। तो हम लोग इससे भी स्पीड का फॉर्मूला निकाल सकते हैं। स्पीड को किलोमीटर पर आवर में एक्सप्रेस करते हैं, मतलब किलोमीटर किसके लिए लिखते हैं हम लोग, डिस्टेंस के लिए, और आवर किसके लिए लिखते हैं, टाइम के लिए। तो जब भी स्पीड का फॉर्मूला हमें लिखना पड़ेगा हम लोग इस वाले चीज़ को याद करके लिख सकते हैं, speed equal to distance by time. यहाँ पे स्पीड से रिलेटेड ही एक क्वेश्चन दिया गया है, इसमें बोला गया है suppose on a educational trip you have travelled a total distance of 440 kilometre. आपने एजुकेशनल ट्रिप पे 440 किलोमीटर्स का डिस्टेंस ट्रेवल किया, मतलब डिस्टेंस हमें गिवन है 440 किलोमीटर्स, ठीक है।
उसके बाद the trip took eight hours, इस ट्रिप को कंप्लीट करने में हमें आठ घंटे लगे। उसके बाद हमसे पूछा गया है योर एवरेज स्पीड वाज, हमारा जो स्पीड है वो क्या है इस केस में। तो डिस्टेंस हमें दे दिया गया, हमें टाइम भी दे दिया गया है एट आवर्स। अब हमें फाइंड क्या करना है, हमें फाइंड करना है स्पीड। तो स्पीड हम लोग यहाँ से क्या बोल सकते हैं, speed equal to distance by time. तो डिस्टेंस हमें गिवन था फोर फोर्टी बाई टाइम कितना गिवन था एट। तो हम लोग यहाँ पे कैंसिल आउट करेंगे, एट वन जा एट, एट फाइव जा फोर्टी और फिर एट फाइव जा फोर्टी, मतलब फिफ्टी फाइव किलोमीटर पर आवर की स्पीड से ये जो बस है वो चल रही होगी। जो ट्रिप जिस भी चीज़ पर गए हम लोग, वो गाड़ी 55 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चल रही थी, तभी हम लोग 440 किलोमीटर डिस्टेंस को कवर कर पाए 8 आवर्स में। तो इस तरह से कोई भी क्वेश्चन पूछा जाएगा जिसमें कि ये फॉर्मूला यूज हो रहा हो तो आप आसानी से उसको कैलकुलेट कर सकते हो। यहाँ पे स्पीड के पहले एवरेज लिखने का मतलब क्या हुआ ये हमें आगे समझाया गया है। एवरेज इसीलिए लिखा गया क्योंकि हमारा जो स्पीड आया गाड़ी का वो आया 55 किलोमीटर पर आवर, लेकिन पूरे रास्ते सेम स्पीड से तो गाड़ी नहीं चल रही होगी, कहीं उसका स्पीड अप भी हुआ होगा, 55 से ऊपर भी गया होगा, कहीं इससे डाउन भी गया होगा, और बीच में गाड़ी रुकी भी होगी जहाँ पे उसका स्पीड जीरो तक पहुँच गया होगा। तो एवरेज निकालने का मतलब ये हुआ कि ओवरऑल हमारा स्पीड क्या हुआ। अगर हम लोग हाई स्पीड और लो स्पीड को नेगलेक्ट कर दे तो हमारा ओवरऑल स्पीड क्या होगा, उसी को हम लोग एवरेज स्पीड बोलेंगे। और उस एवरेज स्पीड को निकालने के लिए हम लोग ये फॉर्मूला यूज़ करते हैं कि टोटल डिस्टेंस कितना कवर हुआ डिवाइडेड बाय टोटल टाइम हमें कितना लगा उस डिस्टेंस को कवर करने में, जो कि हमने पिछले क्वेश्चन में भी किया था। आगे हमें यहाँ पे डू you know में स्पीडोमीटर के बारे में बताया गया है, तभी से हम बोल रहे थे स्पीडोमीटर। तो स्पीडोमीटर एक ऐसा डिवाइस होता है जो कि बाइक्स में और कार्स में लगाया जाता है और भी बहुत सारे व्हीकल्स में लगा होता है, जिससे हमें उस व्हीकल का स्पीड पता चलता है कि वो व्हीकल किस रेट से अपना पोजीशन चेंज कर रही है। स्पीडोमीटर के बारे में यहाँ पे लिखा है the speedometers of vehicle directly record the speed at a given time, जिसको हम लोग इंस्टेंटेनियस स्पीड बोलते हैं। और ये स्पीड को मेजर करता है किलोमीटर पर आवर में, ये तो हम पहले भी बताए थे। अब देखो इंस्टेंटेनियस स्पीड क्या होता है। जब भी गाड़ी चलना स्टार्ट होती है तो उसका स्पीड कहीं कहीं बढ़ भी जाता है, कहीं कहीं घट भी जाता है, ये तो आपको पता होगा। तो हर इंस्टेंट ऑफ टाइम पे गाड़ी का स्पीड अलग अलग होगा, ठीक है। तो कहीं पे ज़्यादा होगा स्पीड, कहीं पे कम होगा, कहीं पे ज़्यादा होगा, कहीं पे कम होगा। तो एक पर्टिकुलर इंस्टेंट ऑफ टाइम पे गाड़ी का जो भी स्पीड होगा उसको हम लोग बोलेंगे इंस्टेंटेनियस स्पीड। बहुत सिंपल चीज़ है। अब देखो यहाँ पे बोला गया है कि इंस्टेंटेनियस स्पीड और एवरेज स्पीड कब सेम होगा। अगर गाड़ी के हर इंस्टेंट ऑफ टाइम पे स्पीड सेम है, मतलब शुरू में गाड़ी 40 किलोमीटर पर आवर के स्पीड से चलना शुरू कर दी तो वो 40 किलोमीटर पर आवर का स्पीड मेंटेन कर रही है, ना थोड़ा सा भी ज़्यादा हो रही है ना थोड़ा सा भी कम हो रही है। तो उस केस में अगर हम लोग इसका एवरेज निकालेंगे तो हमारा एवरेज जो है 40 किलोमीटर पर आवर ही आएगा, एवरेज स्पीड हमारा वही आएगा। तो उस केस में हम लोग बोलेंगे कि इंस्टेंटेनियस स्पीड और एवरेज स्पीड दोनों हमारा सेम ही हो जाएगा। आगे इस वाले टेबल में हमें कुछ खास चीज़ों का स्पीड दिया गया है जिसका स्पीड कभी नहीं बदलता है, वो हमेशा कांस्टेंट रहता है। सबसे पहला है speed of light in air. हवा में लाइट का स्पीड क्या होता है, वो है three into ten to the power eight metre per second. मतलब ये होता है थर्टी बिलियन मीटर पर सेकेंड, मतलब एक सेकेंड में थर्टी बिलियन मीटर लाइट आगे चले जाता है अगर लाइट एयर में ट्रेवल कर रहा हो तो। सोचो कितना ज़्यादा स्पीड है लाइट का। उसके बाद दूसरा है speed of sound in air. Sound का जो स्पीड है वो है 340 मीटर पर सेकेंड, मतलब एक सेकेंड में साउंड 340 मीटर आगे तक चले जाता है। उसके बाद तीसरा है स्पीड ऑफ अर्थ रोटेशन, मतलब अर्थ जो अपने एक्सिस पे रोटेट करता है ना वो किस स्पीड से करता है, तो वो है 440 मीटर पर सेकेंड, मतलब एक सेकेंड में वो 440 मीटर घूम जाता है। तो सोचो कितना ज़्यादा स्पीड है, लेकिन हमें पता नहीं चलता है क्योंकि हम लोग भी अर्थ के साथ ही घूम रहे हैं। उसके बाद है चौथा स्पीड ऑफ अर्थ रिवॉल्यूशन, मतलब अर्थ जो हमारे सन के चारों तरफ घूमता है वो किस स्पीड से घूम रहा है, तो वो है थर्टी किलोमीटर पर सेकेंड, मतलब एक सेकेंड में हम लोग थर्टी किलोमीटर आगे तक चले जाते हैं। सोचो कितना तेज हम लोग घूम रहे हैं सन के चारों तरफ, फिर भी हम लोग को पता नहीं चलता है क्योंकि अगेन हम लोग अर्थ के साथ ही घूम रहे हैं। उसके बाद फिफ्थ है speed of launching of satellite rockets. Space में सैटेलाइट्स को ले जाने के लिए जो रॉकेट्स छोड़े जाते हैं उनका speed nearly equal to eight kilometre per second होता है, मतलब एक ही सेकेंड में वो आठ किलोमीटर आगे चले जाता है। उसके बाद सिक्स्थ में है फास्टेस्ट बर्ड, सबसे तेज उड़ने वाली चिड़िया जो कि है पेरेग्रीन फैल्कन। इसका स्पीड होता है 200 किलोमीटर पर आवर, मतलब एक घंटे में ये 200 किलोमीटर चले जाती है, तो इसके मुकाबले में तो बहुत कम है। उसके बाद सेवन्थ में है फास्टेस्ट एनिमल जो कि है चीता, और इसका speed nearly equal to 115 kilometre per hour होता है, मतलब एक घंटे में ये 115 किलोमीटर आगे दौड़ जाता है। इन सारे कॉमन स्पीड्स को आपको याद रखना है क्योंकि ये सब एमसीक्यू के फॉर्म में या फिल इन द ब्लैंक्स के फॉर्म में आपसे एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो यहाँ तक हमने स्टार्टिंग के तीन टॉपिक्स को कंप्लीट कर लिया। पहला था हमारा टॉपिक मोशन, उसके बारे में हमने पूरा पढ़ा। उसके बाद था मोशन अलोंग स्ट्रेट लाइन, इस टॉपिक को भी हमने पूरा पढ़ लिया। और तीसरा टॉपिक था स्पीड, जिसको भी हमने पूरा पढ़ लिया। अब जो रिमेनिंग टॉपिक्स है इसको हम लोग नेक्स्ट पार्ट में एक एक करके पढ़ लेंगे। इस चैप्टर का जो भी क्वेश्चन आंसर का नोट्स मेरे पास अवेलेबल होगा उसको आप हमारे वेबसाइट DAV guru dot in से जाकर डाउनलोड कर सकते हो। और मुझसे डायरेक्टली कोई भी डाउट पूछने के लिए आप मुझे फेसबुक या इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो, दोनों का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आई होप इस वीडियो में मैंने आपको जितना टॉपिक एक्सप्लेन करके बताया सभी आपको अच्छे से समझ में आया होगा और कोई भी डाउट नहीं रहा होगा। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा, आपके लिए हेल्पफुल रहा तो इस वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और इस वीडियो को अपने क्लासमेट के साथ जरूर शेयर करना। तो मिलते हैं अगली वीडियो में इसी चैप्टर के नेक्स्ट पार्ट के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखो और अच्छे से पढ़ाई करते रहो।